चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन आज के एपिसोड में इस बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज के पार्ट से आज का पार्ट शुरू करने से पहले एक बात आपसे शेर करना चाहता हूँ जैसे आपको पता है हमने पीछे अनाउंस किया था कि 31 दिसंबर तक जिन लोगों के एकाउंट हमारे लिंक के थुरू जिरौधा में खुलेंगे उनके लिए एक आफर है उनको मैं परसनली कॉल करूंगा तो हमें काफी लोगों के sms आ रहे हैं के sir आप call कव करेंगे तो इस महिने के आखिर के बाद यानी February में हम calling की start करने जा रहे हैं February से आप जितने लोगों के एकाउंट खुले है उनके पास धीरे धीरे करके हमारा call आना शुरू हो जाएगा अब सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम पहले किसको कॉल करें पहले जिसने फॉर्म बरा है उसको या पहले जिसका एकाउंट खुला है उसको या एलफेबेटिकल ओर्डर से ये डिसाइड करना हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था इसके लिए मैंने एक बहुत प्रैक्टिकल तरीका सोचा है वो तरीका ये है कि हम जब कॉलिंग की शुरुआत करेंगे तो हम सबसे मोस्ट एक्टिव एकाउंट उठाएंगे जिनके अंदर पिछले एक डेड़ महीने में जादा काम हुआ है या लोग जो जादा की कोशिश करेंगे तो मेरा मानना ये है कि दिक्कत उनकी सौल्व होनी चाहिए एचली जो काम कर रहे हैं जो खाले एकाउंट खुलवा के बैठे हैं उन्होंने तो अभी काम करना शुरू ही नहीं किया तो हम कॉलिंग की शुरुआत मोस्ट एक्टिव एकाउंट से एक डेड़ महिने में काम हुआ है लोग वो ट्रेडिंग कर रहे हैं ट्रेडिंग में इन्वाल्व हैं और उन लोगों की दिक्कत को सुलजाना पहले बनता है हम पहले उनको कॉल करेंगे और जिन लोगों ने अभी अपने अकाउंट के अंदर काम करना स्टार्ट नहीं किय है उन लोगों को भी हमारा कॉल जरूर आएगा लेकिन वो कुछ समय के बाद आएगा तो जिरौधा की जो ओफर है उसके लिए आपको मैंने बता दिया कि हमारी जब कॉलिंग स्टार्ट होगी उसमें और जो है वो कैसे रखा जाएगा सबसे मोस्ट एक्टिव जो एकाउं फंडामेंटल अनालिसिस की कि क्या होता है टेकनिकल अनालिसिस की वो क्या होता है आपको क्या करमा चाहिए फंडामेंटल अनालिसिस जैसे आप मेंसे थोड़े बहुत लोग जानते होंगे कि फंडामेंटल अनालिसिस में कमपनी के बारे में जानकारी ली जाती है कमपनी क क्या करती है कौन से सेक्टर से जुड़ी हुई है कमपनी का प्रॉफिट कितना है उसकी बैलन्स शीट कितनी है उसकी पी रेशो कितनी है उसका एपियस कितना है उसकी रेशो क्या बोलती है यह जितनी भी चीजें है वो फंडामेंटल अनालेसिस में आती है यानि कि कमपनी की health कैसे है company जो चल रही है वो कुछ पैसा कमा रही है के नहीं कमा रही है उसके आगे के growth plans क्या है वो क्या product based है क्या वो नई innovation कर रही है किस-किस market में काम करती है खाले export करती है या domestic भी बेशती है या खाले domestic बेशती है एक्सपोर्ट भी करती है यह सब जो चीजें हैं कंपनी के बारे में छोटी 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 यह चीजें fundamental analysis के अंदर आती हैं। आप company के बारे में पूरी जानकारी लेते हो, जैसे कि आप doctor के पास जब जाते हो, तो doctor आपका पूरा check-up करता है, आपकी heart beat ठीक चल रही है कि नी चल रही, आपकी नाड़ी ठीक चल रही है कि नी चल रही, आपके lungs कैसे काम कर रही है, आपकी kidney कैसे काम कर रही है, आपके बार आदमी की health कैसी है आप किसी company से insurance कराते हैं वो लोग भी आपका पूरा check up करते हैं कि इस आदमी की health कैसी है उसकी base पे वो आपकी insurance करते हैं ऐसी companyyों के बारे में भी होता है fundamental analysis का मतलब है उसके बारे में उसकी health का check up करना कि वो company आज की date में कैसी है क्या कर रही है और इसका analysis में आती हैं दूसरी तरफ technical analysis जो है वो इन सब चीजों की तरफ बिलकुल ध्यान नहीं देता है technical analysis ये मान के चलता है कि जो भी चीजें fundamental में हैं वो सारी की सारी इस भाव के अंदर आ चुकी हैं वो सिर्फ भाव को analysis होती है उसको technical analysis कहा जाता है आपके पास जब market में रोज काम होता है तो एक rate मिलता है आपको कि इस rate पे खुला share इस rate पे बंद हुआ share वो भाव जो है वो अपने आप में बहुत कुछ बोलता है उसकी जो analysis है उसको technical analysis कहा जाता है जो की chart के base पे होती है जब आपके पास भाव आता है उस भाव को आप एक chart पे plot करते हैं उस भाव की अपनी एक patterns होते हैं उस भाव की अपनी एक भाशा होती है उसको read करने का नाम technical analysis है अब एक आम आदमे के सामने समस्या ये है कि वो इन दोनों analysis में से किसका इस्तमाल करे, किसको छोड़ दे और किसको देखे देखिए दोनों चीजे important हैं, आपको दोनों चीजों को देखना है लेकिन जहां तक मैं अपनी बात करूँ, मैं हमेशा weighted जो है वो technical analysis को ज़्यादा देता हूँ और fundamental analysis को कम देता हूँ में वो leader है, या वो तीसरे चौथे नंबर पे आती है, ये सब चीजें और इसके इलावा company के जो owner है, जो promoter है, वो कौन है इन चीजों को देखने के बाद इससे ज़्यादा analysis मैं नहीं करता हूँ मुझे काफी लोग कहते हैं कि सर आप technical देखते हैं, आपको तो company के बारे में कुछ पता ही नहीं है मैं उनको कहता हूँ, मैं जो technical देखता हूँ, मैं जो भाव देखता हूँ, वो भाव बनाने वाले वो लोग हैं, जो fundamental देखते हैं इसलिए मैं fundamental देखता हूँ, मैं fundamental डारेक्ट नहीं देखता लेकिन मैं अपने भाव के थूरू, जो मेरा भाव है, उसके थूरू fundamental देख लेता हूँ, क्योंकि जो वो price बन रहा है, उस price को बनाने वाले, उस price को चलाने वाले, वही लोग हैं, जो सारा दिन सुबह से लेके शा तक fundamental देखते हैं चाहे वो आपके mutual fund वाले लोग हों चाहे FIs हों चाहे DIs हों चाहे insurance company हों वो fundamental की base पे लेते हैं कि ये company कैसा है इसके number कैसे लग रहे हैं तो अगर वो लेते हैं तो price में तो आ जाएगा ना price में आएगा हम उसी price को watch करते हैं इसको कहते हैं technical analysis एक बात आपको बताता हूँ ये आपको समझनी बहुत जरूरी है इस market के अंदर सुभे साड़े नौ बजे से लेकर शाम को साड़े तीन बजे तक hit trading होती है ना उससे पहले होती है ना उसके बाद होती है अब आप कहेंगे सरी है तो बड़ी अच्छी बात है ये तो हमें पता है आपको पता है लेकिन इसके पीछे चुपी हुई बात भी आपको पता होनी चाहिए कि आप और मैं और वो FIs और वो DIs और वो समझदार लोग और वो बहुत बड़ा पैसा वो smart money ये सारे लोग इसी time के अंदर काम करत हैं ये इस बात को जिस दिन आप फील कर लोगे अच्छे से अंदर से उस दिन आपको पता चलेगा कि सुबह साड़े नो बजे से पहले तो सौदा वो भी ने डाल सकते साड़े तीन बजे के बाद भी सौदा ने डाल सकते यानि कि वो आदमी जो आप से समझ में कहीं है आप से इन्फॉमेशन कहीं जादा है उसके पास वो आदमी भी आपके साथ उसी समय उसी मार्किट में सौदा डालता है जिसमें आप डालते हैं और सबसे बड़ी बात है कि उसके पास पैसा बहुत जादा है तो अगर उसके पैसा जादा है तो जब भी वो बड़ा के प्राईज में दिखना शुरू हो जाएगा भाव में आ जाएगा जैसे ये उसके भाव में आएगा आप अगर उस भाव को रीड करना जानते हैं सबसे पहले आपको पता चलेगा वो smart money वो बड़ा पैसा वो smart लोग आपके साथ ही काम कर रही हैं आपको उनके हाथ पहचान उने आने होंगे आपको कभी भी दिखेंगे नहीं वो लोग कौन हैं आपको उनका नाम पता नहीं चलेगा लेकिन उनका काम आपको साथ दिखेगा जब एक शियर टेजी से उपर जा रहा होता है उसको आप उपर लेके नहीं जाते हो ना मैं उपर लेके जाता हूं कोई है को चुपे हुए हाथ हैं जो उसको उपर लेके जा रहे हैं उन चुपे हुए हाथों को सारे fundamental पता हैं उन चुपे हुए हाथों के पास में information भी हमसे जादा है वो जो चुपे हुए हाथ हैं वो भी जानते हैं जो हम लोग आज नहीं जानते हैं हो सकता है हम एक महीने बाद जान कि इसके अंदर आपको future का पता चल जाता है आपको मालूम चल जाता है कि भविश्य के अंदर क्या होने वाला है इसकी कोई बहुत अच्छी खबर आने वाली है तब ही कोई बड़े हाथ इसको उठा रहे हैं जैसा कि आपकी स्क्रीन पे चार्ट आ रहा है आप देख रहे हैं इस चार्ट के अंदर सुभे से लेके शाम तक या पिछले महीनों में या पिछले सालों में जो काम हुआ है वो सारी ट्रेडिंग इस चार्ट के अंदर है इसी चार्ट के अंदर आपने भी ट्रेड किया है इसी चार्ट के अंदर उस आदमी ने भी ट्रेड किया है जिसको प्रवाइव करता है ये भी आपको चार्ट पर दिख रहा है अब मैं आपको बोर्ड पर दिखाता हूँ कि ये चीज़ कैसे काम करती है अब आप देखेंगे कि माल लेते हैं ये स्टॉक ऐसे उपर जा रहा है तो हमें ये पता है कि यहां से एक आदमी इसको ले रहा है और व लगातार उसको बेच रहा है इसी लिए वो स्टॉक नीचे आ रहा है टेक्निकल अनालिसिज ये नहीं जानता कि उसके फंडामेंटल में क्या छुपा है वो सिर्फ ये जानता है कि इसका भाव उपर जा रहा है नीचे जा रहा है या उसका भाव खड़ा हुआ है कहीं नही जा रहा है अगर इन तीनों स्टेज के अंदर से वो स्टॉक कहीं पर B Raise has the technical analysis जो है अपना decision लेता है अगर वो ऐसे दिशा में जा रहा हा है तो हम ये मान के चलते है कि कोई ना कोई हमसे समझदार आजमी है जो इसे ले रहा है अगर वhou इतना पैसा नहीं है हमारे पास में इतनी समझ नहीं है हमारे पास में इतनी information नहीं है कि हम उस आदमी से जगड़ा कर सकें जिसके पास हमसे सब कुछ जादा है आपकी भलाई इसी में है कि आप उस आदमी की पूछ पकड़ लो आपकी भलाई उसी के अंदर है कि आप अगर व technical analysis का basic mool mantra आपको उस smart आदमी को जो आपसे ज़ादा smart है जिसके पास आपसे ज़ादा पैसा और information है उसको follow करना है उसके पीछे चलना है आपको और उसके पीछे कैसे चला जाएगा उसके पीछे चला जाएगा भाव को देखे आप उसको phone करके पता नहीं कर सकते हो के sir आज आप कौन सा stock ले रहे हो मैं भी वही ले लेता हूँ लेकिन अगर आप भाव को देख रहे हो तो ये आपका जो भाव है वो ये बता देगा आपको के वो आदमी stock को ले रहा है अभी क्या नाम है उस आदमी का उससे आपको कोई लेना नहीं है कोई ना कोई है जो ले रहा है fundamental analysis जो है वो बहुती deep study का नाम है उसके हम्बर काफी समय लगता है आपको काफी तुज़रबा चाहिए आपको काफी numbers पता होने चाहिए आपको basic knowledge लेनी पड़ती है आपको पढ़ाई करनी पड़ती है आपको balance sheet read करनी आनी चाहिए बहुत सारी चीज़े हैं जो आपको सीखनी पड़ती है लेकिन technical analysis में आपको कुछ भी सीख चाहिए 10th class किया हुआ बच्चा एक basic education लिया हुआ आदमी भी इस चीज़ को सीख सकता है और इससे फाइदा उठा सकता है यही चीज़ इसके बारे मुझे सबसे ज़्यादा अच्छे लगती है कि कहीं पे कोई foundation नहीं है कोई आदमी ऐसा है कि उसको English पढ़नी नहीं आती या वो देख नहीं सकता या उसको कुछ पता नहीं है तो वो कंपनी की balance sheet read नहीं कर पाता कंपनी के result नहीं पढ़ पाता लेकिन price को पढ़ना हरे के लिए बहुत असान है अब आप में से बहुत सारे लोगों के सामने ये question आ सकता है कि सर जब fundamental analysis का कोई use नहीं है तो फिर उसको ये सारे बड़े बड़े लोग क्यों देखते है ये बड़े बड़े लोग fundamental analysis को इसलिए देखते है क्योंकि इनका view बहुत बड़ा होता है इनको आसे 25 साल बाद का देखना है इनको ये देखना है company की health कैसे रहेगी जैसे मैंने आपको बता है insurance company भी तो यहीं देखती है insurance company भी देखती है कि एक आदमी अगर 24-25 साल का है और उसकी body के अंदर सारी part ठीक काम कर रहे है तो उसका premium कम होता है एक आदमी 40-50 साल का है उसके body के थोड़े बहुत part अगर खराब है उसका premium जादा होता है क्योंकि insurance company यह मान के चलती है कि 25 साल वाला आदमी ज़्यादा जिन्दा रहेगा 40 साल वाला आदमी जो है कम जिन्दा रहेगा लेकिन आप अपने आप से पूछ के देखो क्या यह सच है नहीं 25 साल वाला आदमी 26 साल में भी मर सकता है और 40 साल वाला आदमी 100 साल तक भी जी सकता है यह है टेक्निकल कारण 25 साल वाले आदमी का बाहर निकलते है एक्सिडेंट भी हो सकता है 25 साल वाले आदमी को हाड़ टेक भी आ सकता है अचानक 25 साल वाले आदमी के लंग्स खराब हो सकते हैं अचानक और हो सकता है 40 साल वाला 80 साल तक जिंदा रहे लेकिन इंशोरेंस कंपरी कहती है हमको टेक्निकल कारणों से कुछ नहीं लेना आपका एक्सिडेंट हो गया यहां की छट गिर पड़ी भुकम पा गया वो टेक् लेकिन हम लोग जो हैं वो प्राइस को इसलिए देखते हैं क्योंक ताकि हमको फंडामेंटल ना देखने पड़े और जो आपनी फंडामेंटल देखके डिसीजन ले रहा है हम उसको फॉलो कर सके हमको भी फंडामेंटल ही देखने हैं अल्टिमेटली फंडामेंटल ही कंप फॉलो करते हैं जो की fundamental देख रहा है और उसको follow करने का तरीका ये prize है हमारा ये भाव है हमारा जिसको हम देखके सारे decision लेते हैं तो आज के episode में हमने बात की कि fundamental analysis और technical analysis और basic difference क्या है और इन दोनों के पीछे क्या छुपा है अब इसकी detailed study के लिए आपको कहीं न कहीं जाके read करना पड़ेगा या program training program attend करने पड़ेंगे जैसा की हमने भी बताया हम भी इस तरह के program करते रहते हैं जैसे आपने देखा दिल्ली में technical analysis का हमारा program था जो की basics के लिए था वो इसी तरह के लोगों के लिए जिन्होंने अभी शुरुआत की है इसके इलावा हमारा एक advanced program है जो master trader अभी कॉलकता के लिए planned है 26-27 को जो लोग भी उसमें आना चाहते हैं वो आ सकते हैं green के नीचे आपके पास number आ रहा है जहां पर जाके आप registration कर सकते हैं इस भाव के अंदर सब को छुपा हुआ है हर जो जानकारी हमें चाहिए वो सब इस price के अंदर हैं सिर्फ हमें अपनी आखों को इतना train करना है कि हम इन रेखाओं के पीछे छुपे हुए रास को जान सके हम अपने training programs के अंदर उसी चीज़ को सिखाते हैं और जैसे मैंने बोला कोई भी आदमी उसे सीख सकता है चाहे आपकी education कुछ भी हो या ना हो आप इसे सीख सकते हैं और इससे फायदा उठा सकते हैं तो आज के एपिसोड में इतना ही आने वाले दिनों में आप से फिर मुलाकात होगी इसी तरह के बहतरीन वीडियो आप के लिए लाते रहेंगे हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए हमें प्यार देते रहिए हमारे वीडियो को शेर कीजिए जादा से जादा लोगों तक पहुंचाईए ताकि जो फायदा आपको मिल रहा है वो उनको भी मिल सके आने वाले दिनों में हम इस तरह के टेकनिकल अनालिसिस के बारे में कुछ वीडियो और बनाएंगे ताकि आपको बेसिक की जानकारी मिल सके आज के लिए इतना ही बहुत बहुत शक्रिया धन्यवाद नमस्कार